दोस्तो एक चीज जो मैं अपने वीडियो में यूज करता हूँ वो आप लोगों को काफी पसंद आया है और आप लोगों ने कॉमेंट किया है कि सर हमें भी इस तरह का वेलकम स्लाइड बनाना सिखें या वेलकम इंट्रो बनाना सिखें तो दोस्तो आप सभी के रिक्वेस्ट पे ये वीडियो में बना रहा हूँ इसमें दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में वेलकम इंट्रो कैसे लगा सकते हैं ठीक है तो दोस्तो इस वीडियो पे लास तक बने रहे हैं देखते रहे हैं और सिखते रहे ह लेकिन दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ मेरा नाम है राजीव और आप देखर अपना यूटूब कैनल एटक मित्रा तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो आप सभी ने देख लिया कि आज किस वीडियो में मैं आपको क्या बदनाना सिखाने वाला हूँ तो दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने लैप्टॉप ये PC में PowerPoint अप्लिकेशन ओपन कर लेना है उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है ले आउट में जाना है और यहां से blank slide select कर लेनी है इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है कि slide के उपर right click करना है और उसके बाद दोस्तो यहां पे आपको एक option मिलता है format background आपको format background पे click कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहां पे मिलेगा solid fill solid fill में जाएंगे और यहां से दोस्तों color का option मिलेगा तो दोस्तों हम लोग इसमें जो है इस तरह से black color fill करवा लेंगे और इसे close कर देंगे इतना होने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है यहां से एक rectangle लेना है ठीक है उसके बाद दोस्तों slide के उपर एक rectangle draw कर लेना है कुछ इस तरह से ठीक है slide के उपर इस तरह से rectangle draw कर लेंगे rectangle draw करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है save fill में जाना है और यहां से दोस्तों आप इसमें red color fill करवा दीज़े ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको save outline में जाना है और यहां से दोस्तों आपको कर देना है no outline फिर दोस्तों हम लोग side में click करेंगे उसके बाद दोस्तों हम लोग यहां से tax box select करेंगे और यहां पर दुस्तो tax box रोग करेंगे और इसमें दुस्तो आप जो भी लिखना चाहें आप वो लिख सकते हैं यहां पर आप अपने channel का नाम लिख सकते हैं, Welcome लिख सकते हैं या thank you लिख सकते हैं तो दोस्तो यहां पर मैं Welcome लिख लेता हूँ, उसके बाद दोस्तो मैं Ctrl A के साथ All Select करूँगा, उसके बाद दोस्तो यहां से मैं Font Size 110 दे देता हूँ और Enter कर दूँगा, ठीक है, 110 Font Size रख लेना है, उसके बाद दोस्तो आपका जो भी Favorite Font हो, वो Font दोस्तो आप यहां Apply कर देंगे ठीक है, उसके बाद दोस्तो आपको करना है, इसका Box थोड़ा सा कम कर लेना है, कुछ इस तरह से, और उसके बाद दोस्तो आपको से Format में आना है, Align में आना है, यहां से दोस्तो आप Center कर लेंगे, फिर दोस्तो आपको Align में जाना है, और फिर Middle कर लेंगे, ठीक है, इस त दूस्तो शीप्ट दवा की रखना है ऊपयाद के रखना है और यह वेलकम जो हमने लिखा है वेलकम के उपर किलिक कर देना है फिर से मैं आपको एक बार बता देता हूँ सबसे पहले आप स्लाइड के ऊपर किलिक करेंगे शीप्ट को दवा के रखनेगे और यहां पे जो भी चीज़े आपने लिखा है उसके उपर आपको क्लिक कर लेने है इतना करने के बाद आपको save format में आना है और उसके बाद दुस्तो यहां आपको मिल जाएगा merge shapes आपको यहां क्लिक करना है और यहां से दुस्तो आपको कर देना है सब्सट्रेक्ट ठीक है यह वाला उप्सन सेक्ट कर लेने में, सब्सट्रेक्ट किपली इतना हो जाएगा बस इतना आपका होगया चलेए आगे देखि खना है क्या करना है आगे दोस्तो nes practical करना है यहां से रेक्टेंगल सेट करना है और उसके पाद दोस्तो आपको एक rectangle इस तरह से यहाँ पर ड्रोग कर लेने हैं दोस्तो एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि इस font का जितना थिकनेस है उतना ही थिकनेस दोस्तो आपको इस rectangle का रखना है अगर आपको कम करने की जुरुवत पड़ता है तो कम भी कर सकते हैं ज्यादा करने की इस फॉन्ड का जो color है वही color दोस्तों इसमें भी हम लोग fill करवा देते हैं तो फिलाल दोस्तों मैं इसमें इस तरह से white color fill करवा देता हूं ठीक है उसके बाद दोस्तों सेप outline में जाएंगे और यहां से कर देंगे no outline उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है align में आने के बाद दोस्तों यहां से middle कर लेने ठीक है चलिए इतना हो गया इतना होनी के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है slide को थोड़ा zoom in करना है ठीक है और उसके बाद दुस्तों वापस से हम लोग एक rectangle select करेंगे और देन दुस्तों हमें क्या करना है welcome के उपर एक rectangle draw कर लेना है कुछ इस तरह से ठीक है इस तरह से हम लोग कर लेंगे उसके बाद दुस्तों हमें क्या करना है align में जाना है और यहां से से middle कर लेंगे फिर दोस्तो अलाइन में जाएंगे और यहां से center कर देंगे ठीक है इतना करने के बाद दोस्तो आपको कश्ता करना है इस shape के अंदर एक color fill कर लेना है तो यहां से दोस्तो मैं white color fill कर लेता हूँ और सेप आउट लाइन में जा गरके नो आउट लाइन कर दूंगा इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है shift को दबा के रखेंगे keyword पे shift दबा के रखेंगे उसके बाद अम लोग क्या करेंगे mouse से बगड़के इसे slide के बाहर कर देंगे कुछ इस तरह से हमारा foundation तयार हो गया है अब हमें क्या करना है इसमें animation अपलाई करना है तो सबसे पहले हमारा animation क्या होता है कि सबसे पहले दोस्तों यह जो line है यह नीचे से उपर आता है तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले इस line में animation अपलाई करेंगे ठीक है तो line में animation apply करने के लिए दूस्तो हम लोग सबसे पहले line को select करेंगे animation tab में जाएंगे और animation tab के उपर click करने के पर दूस्तो यहां से wipe animation इसमें apply कर देंगे तो यह इस तरह से हो जाएगा यहां दूस्तो हम लोग animation pen open कर लेते हैं ताकि हम देख सके कि कि इसमें हम कौन कौन से Animation apply कर रहे हैं। और यह भी समझ सके कि हम इसमें यह एनिमेसन क्यों apply कर रहे है। अब धुल यहां पे हमने wipe animation लगा डिया है, जो कि यहां पर show कर रहे है। अब धुल खोकर शुम और कि करना है। Start with previous रखना है इतना हम ने कर दिया, अब दोस्तों हमें दोरेशन कर देगे, इतना होने के बाधे दोस्तों, अब हम क्या चाहते हैं कि भाइल यह लाइन जो ह SUBSCRIBE इस साइड से एस साइड में वह आज है, तो इसके लिए दोस्तो हमें क्या करना होगा वापस से इसी में एक और एनिमेशन एड़ करना होगा तो दोस्तो हम लोग क्या करेंगे इस लाइन के ऊपर क्लिक करेंगे पहले दोस्तो मैं इसे फिलाल बढ़ा लेता हूं कुछ इस तरह से और यहां से दोस्तों मैं slide को थोड़ा सा middle में कर लेता हूं कुछ इस तरह से ताकि दोस्तों आपको सभी चीज़े परोपर दीखे और आप सभी चीज़ों को परोपर समझ सकें यहां पर हमने यह कर दिया इतना करने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है इस line को select करना है और उसके बाद दोस्तों इसमें हमें एक और animation एड़ करना है इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे add animation के उपर किलिक करेंगे थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहां से दोस्तों हम लोग motion path में motion path category में से हमें line animation इसमें apply कर देंगे अब दोस्तों यह क्या हो रहा है कि यह उपर से नीचे आ रहा है लेकिन दोस्तों हमें क्या करना है इस line को जो है right से left ले करके जाना है तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे effect option के उपर किलिक करेंगे और यहां से दोस्तों हम लोग right select करेंगे तो यहां से यहां आएगा, अभी फिलाल क्या हो रहा है, यहां से यहां तक आ रहा है, यहां से यहां तक आ रहा है, यहां से यहां तक आ रहा है, लेकिन हमें क्या करना है, इस लाइन को इस किनारे से इस किनारे तक ले कराना है, तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंग है start point ठीक है तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे rate वाले point के उपर click करेंगे और then दोस्तों shift को दवा के रखेंगे ठीक है अब हम लोग दोस्तों बारबार keyboard पर shift इसलिए दवाते है ताकि दोस्तों जब हम इस point को पगड़ के एक जगा से दूसरे जगा ले जाएं तो यह जो है बिल्कुल सीधी रेखा में जाए ठीक है इसलिए दोस्तों हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं shift को दवा के रखते हैं और उसके बाद ही दोस्तों हम लोग जो है इसमें कर देना है after previous ठीक है अब हमने after previous क्यों किया कि पहले यह होगा उसके बाद ही यह चीज़े होगा ठीक है इसलिए हमने यहाँ पे after previous लगाया ठीक है इतना होने के बाद दोस्तों यहाँ पे timing जो है वही रहने दीजिए कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आप देखिए क्या होता है हम लोग यहाँ से animation प्ले करते हैं इस तरह से line ड्रो होगा और फिर यह जो है इस तरफ से इस तरफ आएगा ठीक है अब दोस्तों हम लोग क्या च टी भी जो है इस तरफ से इस तरफ आए ठीक है तो इसलिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे इसके ऊपर क्लिक करेंगे ठीक है और यहाँ से animation प्लेक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यह जो पट्टी है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे ठीक है यह देखिए यह कुछ इस तरह से आ रहा है लेकिन अब हमें एक चीज और करना है इसमें एनिमेशन तो लग गया लेकिन इसका जो इंड पॉइंट है दोस्तो हमें क्या करना है इसके उपर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तो हमें यहां पर इसका end point दिखेगा और इस end point को पगड़के दोस्तों हमें क्या करना है इस तरफ से इस तरफ ले करके आना है तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले shift की को press करके रखेंगे और दोस्तों इस point के ऊपर हम लोग mouse पुएंट लेकर रके जाएंगे। उसके बाद दोस्तो हम इस पृइंट को पगड़के इस तरफ से इस तरफ लेकर के आएंगे और इससे दोस्तो हम लोग इस जगह पर रखेंगे ता कि ये ज景 तो welcome लिखा हुआ है यह पूरी तरह से ढख जाए ठीक है और फिर दोस्तों हम लोग side में click कर देंगी ठीक है अब देखें क्या होता है हम लोग इस तरह से play करते हैं यहां देखें यह जो है इस तरह से इस तरफ आ रहा है ठीक है यही same animation यहां से हमने copy करें, same animation यहां पर apply किया है, इसलिए इसमें भी 2 animation लग गया है, लेकिन दोस्तों हमें क्या करना है, यह जो green वाला है, इसे हम लोगों को delete कर देने, ठीक है, इसे delete करने के बाद, अब आप देखें क्या होता है, और नीचे वाले को दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहां पर after previous है, तो इसे कर देंगे with previous, यानि कि हम लोग चाहते है, कि जैसे ही यह line जो है, इस तरफ से इस तरफ आए, वैसे ही जो है, यह welcome भी 7 में लिखाए, यानि कि यह दोनों हम लोग 1 साथ चाहते, ठीक है, तो इसलिए दोस्तों हमने क्या क्या, इसमें start with previous रखा है, ठीक है, अब चलिए हम लोग यहां से इसे play करते हैं, यह देखे, यह देखे, बिल्कुल साथ साथ हो रहा है, ठीक है, फिर से हम लोग एक बार देख लेते हैं, यह देखे, ठीक है, बिल्कुल ओके है, अब इसमें दोस्तों एक चीज और करना है, वो क्या करना है यहां पर यहां पर यहां पर इस अपर डवल किलिक करना है और इसमें दूस्तों हमें क्या करना है आईगा और इस तरह से हम लोग कर लेंगे और इसमें भी स्ञवर दोबल किलिक करेंगे और इसमूथ स्टार्ट को नन कर देंगे और smooth end को none कर देंगे और okay कर देंगे अब चलिए हम लोग एक बार और animation को play करके देखते हैं यह देखे यह देखे यह कुछ इस तरह से आ रहा है अच्छा अभी दोस्तों आपको थोड़ा सा जो है अलग ही तरह का देखने को मिल रहा होगा ठीक है क्योंकि हमें क्या करना है य राइड किलिक करेंगे उसके बाद format background select करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज का हमेशा ध्यान रखना है कि यह जो save का color है same color दोस्तों आपको background का भी रखना है ठीक है तो यहां से हम लोग क्या करेंगे background में भी जो है red color apply कर देंगे ताकि हमारा क्या हो जाएगा य दोसके बाद यहां पर यह जो welcome black color में लिखा हुआ आ रहा था वो दोस्तों हमारा क्या होगा बिल्कुल देखना बंद हो जाएगा ठीक है आप दोस्तों हम लोग इसे close कर देते हैं और देन दोस्तों हमें क्या करना है इस save के उपर click करने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करे जाएंगे save format में जाएंगे और यहां से दोस्तों align में जाएंगे और यहां से center कर लेंगे फिर दोस्तों align में जाएंगे और यहां से middle कर देंगी आप देखिए क्या होता है यहां से हमनों animation play करते हैं यह देखिए यह देखिए line गया फिर यहां पर यह welcome लिखाया ठीक है त अब हम क्या चाहते है यह जो लाइन है यहां आने के बाद वापस यहां रिटर्न आए और उसी के साथ यहां पर जो वेलकम लिखाता है वो डिलीट भी हो जाए ठीक है तो यह हम कैसे करेंगे चलिए जानते हैं तो दोस्तो हमें क्या करना होगा इसी सेप में जो है दुवारा एक और animation add करना होगा तो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे इस सेप को सेलेक करेंगे और देन दोस्तों हम लोग add animation के उपर क्लिक करेंगे motion path वाली category में आने के बाद यहां से line animation apply करेंगे ठीक है अभी यह नीचे जा रहा है तो हमें क्या करना है दोस्तों यहां से effect एफेक्ट में जा करके right apply कर देंगे, right apply करने के बाद दोस्तों अब यह तो right जा रहा है, बट अभी क्या हो रहा है कि यहां से right जा रहा है, लेकिन हम क्या चाते हैं, यह जो है यहां से यहां आए, तो दोस्तों इसका end point है, और exit point है, वो दोस्तों हमें change करना होगा, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इस animation को select करेंगे, यहां पर यह हमारा end point और start point जैसा बन जाएगा, तो दोस्तों हमें क्या करना है, यहां से start point को पगड़ना है, और इस point पर लेकर के आना है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, keyword पे shift की दवा के रखेंगे, ठीक है, shift दव इस तरह से लेकर आएंगे, और उसके बाद दोस्तों इसका end point है, इसे पकड़ेंगे, shift दवाएंगे, और इसे पकड़ कर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, just same to same जो है, इसी point पर लाकर रखेंगे, ठीक है, यह जो हमारा safe है, same इसी के उपर लाकर रखेंगे, ठीक है, अब देखें क्या होता है, हम लोग यहां से animation play करते हैं, यह देखें, यह कुछ इस तरह से हुआ, और फिर यह कुछ इस तरह से हुआ, ठीक है, तो इसमें हमारा यह return animation लग गया है, अब दोस्तों हमें करना है, इस animation को select करना है, और यहां दोस्तों हम लोग कर देंगे, after previous, ठीक ह इसलिए लगाया है, ताकि दोस्तों जब यहां से यहां आएगा, और यहां एक सकेंड रोकेगा, यानि कि एक सकेंड यहां डिले करेगा, उसके बाद यह जो है, इधर से इधर आएगा, ठीक है, तो दोस्तों यहां पर यह जो welcome लिखा हुआ है, वो delete होता हुआ दिखेगा इसलिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, इसमें भी same motion path animation apply करना होगा, ठीक है, तो हम यहां से इसमें same motion path animation apply कर देते हैं, लेकिन अभी फिलाल यह नीचे जा रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहां से effect option select करेंगे, और यहां से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे जो है, last से right select करेंगे ठीक है यहां से हम लोग right effect apply करेंगे ठीक है लेकिन दोस्तों अभी यह क्या हो रहा होगा कि यहां से और इधार जा रहा होगा लेकिन हमें क्या करना है इसे तो यहां से यहां लेकर क्या आना है तो दोस्तो हम लोग क्या करेंगे इस animation का जो start point है ठीक है यह जो start point है हमें क्या करना है इसे पकड़ कर ठीक है इस तरह से इसे पकड़ेंगे और इसे पकड़ दोस्तो हम लोग यहां ला करके रखेंगे ठीक है यानि कि यहां ला कर रखेंगे ठीक है ताकि यह यहां से जो है यहां आएगा ठीख ह 해 और यह जो हमारा startpoint है दोस्तों हमें क्या करना है को पगड़कर यहां लागर के रखना है यहां लाकर रखेंगे ठीख और उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगो इसमें करनेंगे वीथ takeaway यान कि यूसरे ही यह लाइन इह यह से इहाँ अगा इसमें भी जो है, वान सेट डिले ना चाहिए ठीक है? जिसे इसमें हमने फीज असे डिले रहा उसलिए जॉसलिए भी हमारा वन सेट डिले होना चाहिए, ठीक के बाद दोस्तों यह दोनों हमने बाद में motion path animation अपलाई किया है, इसलिए दोस्तों हमने क्या करेंगे? एक-एक करके, यानि कि इसके ओपर double click करके और इसका जो smooth start है और smooth end है इसे null कर देंगे और ok कर देंगे, ठीक है है और इसमें भी سंए उसी तरह से करेंगे ठीक है? यानि कि animation के ओपर double click करेंगे तो यह window open होगा और उसके बाद हम लोग smooth start smooth end none कर देंगे और ok कर देंगे ठीक है आप दोस्तों हम लोग play करके देखते हैं यह देखे यह इस तरह से आया इस तरह से welcome लिखाया one second रुका और फिर यह इस तरह से हो रहा है ठीक है फिल्कुल perfect है दोस्तों आप चाहें तो इसमें जो है थोड़ा सा timing भी आगे पीछे करके देख सकते हैं अगर आपको लगता है कि एक साथ नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप इसका timing जो है थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं यह देखे दोस्तों देखे इस चीज़ को आपको बारबार repeat करना होगा बारबार देखना होगा और इसका timing जो है बिल्कुल सही से match कराना होगा अब यह क्या होता है कि यह line यहां आगर के रूप जाता है लेकिन दोस्तों हमें क्या करना है इससे वापस जैसे यह नीजे से उपर गया था इस टार्टिंग में वैसे हम चाहेंगे कि last में जो है इस तरह आगर के यह गायब हो जाए ठीक है तो इसलिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे last में इसके उपर क्लिक करेंगे और यहां से दोस्तों add animation में जाएंगे और यहां से दोस्तों इस बार हम लोग क्या करेंगे exit वाले category में से wipe animation apply कर देंगे अभी दोस्तों ये नीचे से उपर गायब हो रहा है तो हम लोग क्या करेंगे एफेक्ट में जाएंगे और यहां से from top कर देंगे और यहां से दोस्तों start after previous कर देंगे अब दोस्तों ये जो है मारा perfect बन गया है अब दोस्तों हम लोग यहां से slide show करके देख सकते हैं यह देखें यह इस तरह से आएगा फिर यह इस तरह से होगा फिर यह जो है इस तरह से होगा ठीक है फिर से दोस्तों मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ यह देखे नीचे से उपर गया फिर welcome लिखाया फिर यहां एक सगेंड रोका और वापस इसरफ से exit हो गया बिल्कुल perfect है तो इस तरह से दोस्तों आपको यह सारी चीजे कर लेनी हैं सब कुछ बिल्कुल perfect है अब दोस्तों अगर आप यह चाहते हैं कि जिस तरह से हमने इस ची कि यह भी इसमें आप कर सकते हैं